Hello everyone, so welcome to this session. ये जो सेशन होगा यहाँ पे हम बात करेंगे Two Level System की, ठीक है। एक सिस्टम है जिसमें दो लेवल है and the levels are discrete. याद रखना यहाँ पे जो आपके लेवल्स हैं दे आर डिस्क्रीट, मतलब डिग्री ऑफ फ्रीडम जो है वो यहाँ पे डिस्क्रीट है, बस इस चीज़ का ध्यान रखना, ठीक है। चलो तो स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। देखो यहाँ पे आपकी बातें कैसी कैसी कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे मतलब समझ लेना इस चीज़ को कि we will consider this in micro canonical ensemble. Micro canonical ensemble और माइक्रो कैनोनिकल इंसेंबल में क्या क्या होगा इस कंडीशन को हम देख लेते हैं। कैनोनिकल, माइक्रो कैनोनिकल इंसेंबल। अब इस यहाँ पे होता क्या, जरा इस चीज को समझते हैं। माइक्रो कैनोनिकल इंसेंबल का मतलब क्या होता है कि आपकी टोटल एनर्जी, आपका वॉल्यूम और आपके नंबर ऑफ पार्टिकल्स, ये तीन चीजें जो होती है वो आपकी इसमें मतलब जो आपका इंसेंबल होता है इसमें ये चीज तीन चीजें कंजर्व रहती है, ठीक है। बस इसका आइडिया रखना, ठीक है। देखो अब जरा ध्यान से देखो, यहाँ पे अगर दो लेवल सिस्टम की बात करें मतलब we will have two levels, आपके पास हमारे पास दो लेवल्स होंगे, ये हमारा लेवल वन हो गया और ये लेवल टू हो गया। इसकी जो एनर्जी है, इसकी ग्राउंड स्टेट एनर्जी, एनर्जी को आप जीरो मान लो और इसकी एनर्जी को क्या करो, एनर्जी को E that is equal to epsilon या जो भी है, ई जो है ये आप इसकी एनर्जी को मान सकते हो, ठीक है। ये आपका हो गया। अच्छा, and now we have n number of particles. यहाँ पे क्या हमारे पास एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, टोटल हमारे पास यहाँ पे एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स है। बहुत बढ़िया। अगर हमारे पास एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, जरा देख के बताओ, सोच के बताओ कि हमारे क्या होंगे, कुछ पार्टिकल्स इस वाले स्टेट में होंगे, ठीक है। हमारे कुछ जो पार्टिकल्स होंगे वो हमारे इस वाले स्टेट में होंगे, मतलब यहाँ पे मान लो कि हमारे नंबर ऑफ पार्टिकल्स कुछ है, ठीक है। ऐसे करके मान लो कि हमारे पास यहाँ पे कुछ नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं और बाकी जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स बच के वो हमारे इस वाले स्टेट में चले जाएंगे। ये सुनो, चलो अब हम मान लेते हैं कि out of n, n one number of particle जो वो यहाँ पे है, ठीक है। देखो ध्यान से, n one number of particles यहाँ पे, तो सर यहाँ पे कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स हो जाएंगे, तो number of particles in this state that will equal to n minus n one. क्यों सर? क्योंकि टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स तो आपके एन है। बात समझ आ गई सारे लोगों को कि अगर out of this, out of this अगर n one out of this n particle अगर n one number of particles को हमने अगर फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट में रख दिया तो हमारे ग्राउंड स्टेट में n minus n one number of particles रह जाएंगे। समझ आ गई बात सारे लोगों को? अच्छा अच्छा, अब एक चीज और यहाँ पे देखो, सुनो ध्यान से, तो यहाँ पे जितने पार्टिकल्स, अगर मैं पार्टिकल के इस सिस्टम की एनर्जी की बात करूं, एनर्जी कांस्टेंट है दैट इज ई, ठीक है। यहाँ पे इसको एप्सिलॉन कर दो एनर्जी को, ठीक है, ये इस एनर्जी को एप्सिलॉन कर दो। देखो ध्यान से, आपकी जो सिस्टम की जो एनर्जी है that is equal to E, तो हमारा ई जो हो जाएगा total energy that is equal to n one into E epsilon कर दो यहाँ पे, और प्लस क्या हो जाएगा आपका n minus n one into zero, यही तो होने वाला है, ये सब क्या आपका n one into E number of particle जो आपके इस स्टेट में, और यहाँ पे देखो इसमें n one number of particle, इसकी एनर्जी क्या एप्सिलॉन, तो ये आपने रख दिया, और यहाँ पे नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितने हैं तो आपके n minus n one, but यहाँ पे एनर्जी क्या दैट इज जीरो, तो मतलब आपकी एनर्जी जो होगी that is equal to n one times epsilon, yes और नो। इसका मतलब आपका एन वन जो हो जाएगा that is equal to epsilon, मतलब एन वन की बात करेंगे तो total energy E divide by इसको एप्सिलॉन करते हैं, या फिर एक काम करते हैं टोटल एनर्जी को ई ना लिख के ना यू कर देते हैं ताकि आपको बाद में ना दिक्कत ना हो, तो you by epsilon कर दिया हमने इसको, ठीक है, क्योंकि ई और ई एक जैसे दिख रहे हैं, तो आप यहाँ पे लिख लेना कि टोटल एनर्जी को ई है that is equal to U, ये आपका ई और यू जो है वो एक ही जैसी बात है, ठीक है, समझ आना कि ये आपके सेम एक ही तरह की बातें हैं।
ये बात आपको समझ आ गई, बहुत बढ़िया। अच्छा अब जरा देखो ध्यान से, आप यहाँ पे बताओ, आप यहाँ पे नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट कर सकते हो, number of possible number of microstate, possible number of microstate कितने, देखो हमारे पास एन और पार्टिकल जो ये सारे आपके इनडिस्टिंग्विशेबल है, आप बता ही नहीं सकते कौन सा पार्टिकल, मतलब ये यहाँ पे गया, ये यहाँ पे गया है ना। तो टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल्स अगर हमारे पास एन है तो हमारा नंबर ऑफ माइक्रो मतलब आपका जो नंबर ऑफ माइक्रोस्टेट क्या हो जाएगा, फैक्टोरियल एन डिवाइड बाय क्या हो गया फैक्टोरियल एन वन, और डिवाइड बाय क्या हो गया यहाँ पे factorial n minus n one. ये बात तो सारे लोगों को पता है, बहुत बढ़िया, ये बात सबको पता है। अच्छा अब जरा देखो, आपने एक बात पढ़ रखी होगी, S that is equal to K T ln omega, yes no, S that is equal to K T K ln omega, S जो हो गया आपका that is equal to K K ln omega, यही होता है S equal to K ln omega, ये बात सारे लोगों को पता है, बहुत बढ़िया। अगर ये बात पता है, जरा बताओ यहाँ पे मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ कि एस अपॉन के बी, अगर मैं एस अपॉन के बी करता हूँ, जरा ठीक से देखो, अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ एस अपॉन के बी, तो मेरा एस अपॉन के बी क्या हो जाएगा, that is equal to ln of omega, और लॉन ऑफ ओमेगा मेरा क्या हो गया, that is equal to ln of, यहाँ पे क्या हो गया फैक्टोरियल एन डिवाइड बाय क्या हो गया फैक्टोरियल एन वन, और डिवाइड इनटू क्या हो गया यहाँ पे एन माइनस एन वन, हमारा ये वाला टर्म बन जाएगा, यस और नो, ठीक है, बहुत बढ़िया, ये हमारा ये टर्म बन गया। अच्छा अब मान लो कि हमारे जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स है ना एन और एन वन हो गया या फिर एन माइनस एन वन, ये जो सारे नंबर है ना बहुत ज्यादा बड़े, these are very large particle, ये यहाँ पे ये नंबर ना बहुत ज्यादा बड़े। अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स बहुत ही ज्यादा बड़े हैं तो जरा देखो इस फॉर्मूले को आप चेक करो यहाँ पे कि आपका ये फॉर्मूला बन क्या जाएगा। तो हमारा देखो ध्यान से यहाँ पे फॉर्मूला क्या बन जाएगा कि हमारा ln of omega that is equal to यहाँ पे क्या क्या ln factorial n divide by क्या हो गया लॉन फैक्टोरियल एन वन, और यहाँ पे क्या हो गया लॉन फैक्टोरियल क्या हो गया यहाँ पे n minus n one. Yes, I hope this part is okay. तो ये क्या बन जाएगा आपका एन, यहाँ पे क्या हो गया लॉन एन माइनस क्या हो गया यहाँ पे एन लॉग एन हो गया। अब ये वाला क्या बन गया है, अगर आप इस सॉरी माइनस एन हो गया आपका यहाँ पे, और नीचे वाला टर्म क्या हो जाएगा ठीक से देखो लॉन एन वन मतलब क्या हो जाएगा N one log N one और माइनस क्या हो गया यहाँ पे एन वन, ये आपका पहला टर्म हो गया। और उसके बाद फिर माइनस सॉरी प्लस में ही आपका प्लस में आ जाएगा क्योंकि ओवरऑल आपने नेगेटिव ले रखा है यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एन माइनस एन वन और यहाँ पे आपका हो गया ln n minus n one, ये आपका हो जाएगा, यस और नो। और उसके बाद यहाँ पे क्या हो गया माइनस में, माइनस में आपका हो गया एन माइनस एन वन, ये आपका पूरा टर्म जो होगा ओवरऑल आपका ये टर्म पूरा बच जाएगा, ठीक है, ओके फाइन। माइनस एन और यहाँ पे क्या माइनस में ln n one ln n one minus n one plus आपका ये हो गया n minus n one ln n minus n one और आपका ये माइनस हो गया आपका n minus n one. Yes, ये कैलकुलेशन ठीक है, ओके फाइन। तो इसका मतलब क्या हो गया आपका, दिसको अगर एक्सपेंड करें तो ये क्या हो जाएगा एन लॉग एन माइनस क्या हो गया एन माइनस क्या हो गया आपके पास N one log N one, ठीक है, वेरी गुड, प्लस क्या हो गया आपके पास एन वन और ये आपका क्या हो जाएगा माइनस में यहाँ पे क्या हो जाएगा n minus n one, yes और नो, और आपका यहाँ पे क्या ln n minus n one, yes very good, और आपका यहाँ पे क्या हो गया इसको प्लस कर देंगे और यहाँ पे क्या हो जाएगा एन और माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा आ, ये आपका प्लस हो जाएगा एन और माइनस यहाँ पे हो गया आपका एन वन, क्योंकि ये वाला आपका होगा यस, तो एन वन से एन वन कैंसिल हो रहा है, एन से ये वाला एन आपका कैंसिल हो जाएगा और तो कुछ नहीं बच रहा, ओके फाइन परफेक्ट। तो आप सारे लोगों को पता होगा कि आपकी जो एंट्रोपी होती है that is equal to K ln omega, yes और नो।
तो आपका S upon K that is equal to ln omega, ये तो आपका हो गया, चलो ये आपने लिख लिया यहाँ पे, and that is equal to N आपका यहाँ पे क्या लॉन एन, और यहाँ पे देखो माइनस एन वन की अगर बात करें तो एन वन मेरा क्या हो जाएगा, that is equal to U over epsilon. N one अगर ध्यान से देखो आप, N one that is equal to U over epsilon, yes N one मैंने लिख रखा था ना, N one equal to U over epsilon, very good, ये आपका हो गया पहला टर्म। और ये वाला आपका क्या क्या लॉन, या यहाँ पे क्या हो जाएगा यू बाय एप्सिलॉन माइनस क्या हो गया आपके पास एन, और यहाँ पे क्या हो गया माइनस, यहाँ पे क्या हो गया U by epsilon, very good, आपका लॉन हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा एन माइनस क्या हो गया U by epsilon. I hope this part is okay, ये आपको समझ आ गया। चलो अब एक काम करते हैं, अगर ये आपने फाइंड कर लिया, ठीक है, वेरी गुड, अगर आपने ये फाइंड कर लिया, जरा बताओ आपने पढ़ रखा होगा कि टेम्परेचर क्या होता है, one by T that is equal to del S over del U at constant volume, yes और no, del S over del U at constant volume that is your ये, यस और नो, सबको समझ आ गई ये बात, हाँ या ना? आ, या I hope this is perfect, ठीक है, वेरी गुड, ये आपका निकल के आ गया। इंटरनल एनर्जी के साथ अगर आप डिफरेंशिएट करते हैं तो हमें ये मिल जाएगा ना। तो चलो वन बाई टी फाइंड करके देखते हैं, that is equal to del S by del U, मतलब क्या हो गया, फर्स्ट टर्म इज जीरो, पहले इसको लिख लेते हैं पूरा ताकि बार बार हमें पलटना ना पड़े। Del omega that is equal to आपका यहाँ पे हो गया एन लॉग एन, और यहाँ पे क्या माइनस यू बाय एप्सिलॉन, यहाँ पे आपका हो गया ln U by epsilon, very good, और आपका यहाँ पे हो गया minus N minus U by epsilon, और यहाँ पे क्या हो गया आपका लॉन, यहाँ पे क्या हो गया आपका एन माइनस, ये आपका हो गया U by epsilon, yes this is okay. So one by T that is equal to, अगर मैं वन बाई टी की बात करूं, इसको डिफरेंशिएट करना, ठीक है, ये आपका जो हो गया that is zero, yes that part is zero, yes, मतलब यार वन बाई टी जरा ध्यान से देखना, यहाँ पे एस का मतलब हो गया के लॉन ओमेगा, तो के जो होगा वो आपका बाहर रहेगा, इसका मतलब ये नहीं कि के को छोड़ देना, यहाँ पे के आपका रहेगा। पहला टर्म आपका जीरो हो गया माइनस, यहाँ पे अगर यू के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो क्या हो जाएगा, यू को एज इट इज रख दो, यू बाय एप्सिलॉन को एज इट इज रख दो, इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा one by U over epsilon into क्या हो जाएगा, जरा देखो यहाँ पे क्या करना है, इसको डिफरेंशिएट करना है, इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा आपका वन बाय एप्सिलॉन, यस और नो, पहला टर्म आपका ये माइनस, अब क्या करेंगे हम जरा ध्यान से देखो, आ, अब माइनस सॉरी माइनस यहाँ पे रहेगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा जरा देखो, आ, इसको डिफरेंशिएट करो वन बाय एप्सिलॉन, यहाँ पे क्या हो गया लॉन यू बाय एप्सिलॉन, ये आपका दूसरा टर्म हो गया, ठीक है, वेरी गुड, माइनस, अब क्या होगा यहाँ पे n minus U by epsilon को आपने एज इट इज रखा, इसका डिफरेंशिएशन करोगे क्या हो जाएगा one by N minus U by epsilon into क्या हो जाएगा, यहाँ पे अगर ठीक से देखो इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो क्या हो जाएगा माइनस वन बाय एप्सिलॉन, ये आपका रह गया दूसरा टर्म, ठीक है, I hope this part is okay. और फिर प्लस माइनस में क्या करोगे, माइनस तो आपका है ही यहाँ पे, माइनस आपका है ही यहाँ पे, तो ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस आपका यहाँ पे है तो इसको डिफरेंशिएट करोगे जीरो, इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा माइनस वन बाय, मतलब ये आपका हो जाएगा प्लस वन बाय एप्सिलॉन, ये आपका प्लस वन बाय एप्सिलॉन हो गया। उसके बाद यहाँ पे क्या बचेगा ln N minus U by epsilon, ये आपका टर्म जो है यहाँ यहाँ पे ये वाला टर्म बचेगा, ठीक है। काम करते हैं इसको इसको कैंसिल कर देते हैं, ये तो हमारा कैंसिल हो जाएगा, ये और ये टर्म हमारा कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा वन बाई टी क्या बच जाएगा सर, जरा देखो ध्यान से, के बी आपका हो गया या Boltzmann constant that is into, यहाँ पे क्या हो गया minus one by epsilon, very good, minus क्या हो गया वन बाय एप्सिलॉन लॉन, यहाँ पे हो गया U by epsilon, very good, और अब यहाँ पे क्या हो गया, ये देखो ये माइनस और ये माइनस, ये क्या हो गया प्लस वन बाय एप्सिलॉन, और प्लस क्या बच गया आपके पास यहाँ पे प्लस ही बचेगा, यस। और आप यहाँ पे क्या बचेगा, one by epsilon ln n minus U by epsilon, ये आपका टर्म यहाँ पे पूरा पूरा बच रहा है। ये और ये आपका कैंसिल हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, वन बाई टी या one by K B T that is equal to, यहाँ पे अगर ठीक से देखो तो क्या हो गया, आ, ये एप्सिलॉन बाहर आ जाएगा, तो इस एप्सिलॉन को यहाँ यहाँ पे कॉमन ले लो, क्या बन जाएगा यहाँ पे ln n minus N one, जरा देखो तो ध्यान से, ln n minus N one minus ln N one बच जाएगा, यस नो। तो सर एन वन कहाँ से आ गया, आप याद करो यार, आपने एन वन को क्या लिख रखा है, that is equal U over epsilon ना, ये तो लिख रखा है आपने, N one that is equal U over epsilon, yes और नो। तो जरा ध्यान से देखो यहाँ पे आपका क्या रिजल्ट बन रहा है कि एप्सिलॉन बाय के बी टी, ठीक है, epsilon by K B T that is equal to log, और यहाँ पे क्या बच गया एन माइनस एन वन, और डिवाइड बाय क्या बन गया आपके पास एन वन, यस और नो, ये रिजल्ट आपका आ रहा है। चलो इस रिजल्ट को फर्दर हम यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं कि हमारा क्या है, epsilon divide by K B T that is simply equal to, ये किसके बराबर आ रहा है, दैट इज लॉन, और यहाँ पे क्या हो गया आपका n minus N one divide by N one, yes और नो। देखो एक चीज यहाँ पे समझना ध्यान से, डिवाइड बाय एन वन, या that is okay, yes perfect. अब जरा ध्यान से देखो, एक चीज समझो यार, एक बात ध्यान करके ध्यान से रखना यहाँ पे कि आपका टी जो होता है, टी एक पॉजिटिव वैल्यू अगर होगी तो इसका मतलब क्या होगा, ये टर्म आपका पॉजिटिव होना चाहिए, मतलब n minus N one divide by N one that should be always greater than zero, yes और ये हमारा टर्म हमेशा ग्रेटर देन जीरो ही होना चाहिए, यस और नो। तो अगर मैं इससे पूछूं कि यार यहाँ पे इसकी n की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है या n1 की मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है, आपको यहाँ पे देख के लग रहा होगा कि यार n1 की वैल्यू अगर मैं n1 की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी, मतलब ये ग्रेटर देन अगर होगा तो n1 की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी दैट इज एन बाई टू हो जाएगा। मतलब अगर जीरो का केस है तो मतलब इससे ज्यादा पार्टिकल n1 में नहीं जा सकते, मतलब n1 जो होगा n1 में, मतलब जो आपका फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट है उसमें n बाई टू से ज्यादा पार्टिकल जा ही नहीं सकते। तो अगर जाएगा तो यहाँ पे आपका टेम्परेचर में गड़बड़ हो जाएगा, आपका टेम्परेचर जो है कुछ और वैल्यूज दे देगा। समझ आ गई बात सारे लोगों को? अच्छा चलो इससे यहां से एक चीज और सॉल्व कर लेते हैं जरा। देखो e to the power epsilon by K B T, अगर मैं इसको लिखूं सो दैट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका n minus N one divide by N one, yes sir. इसका मतलब क्या हो गया, e to the power minus epsilon by K B T, अगर इसकी बात करें दैट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका N one by N minus क्या हो जाएगा आप यहाँ पे एन वन बाई सॉरी या माइनस कर दिया हमने, तो यहाँ पे क्या हो गया N one by N minus क्या हो गया आपके पास N one by N one, yes sir. तो यहाँ पे क्या हो गया जरा ध्यान से देखो, आपका एन वन जो हो जाएगा that is equal to one plus e to the power minus epsilon by K B T और इनटू यहाँ पे क्या हो जाएगा that is equal to N, yes sir. I hope ये बात सारे लोगों को समझ आएगी। मैंने अगर कोई गड़बड़ नहीं करी है तो मेरे ख्याल से ये result, this result is perfect. आ, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इसको थोड़ा सा ये करके इलाबोरेट करके ही लिख देते हैं, जरा ध्यान से देखो। आपका यहाँ पे क्या हो गया, e to the power minus epsilon by K B T, yes, and that is equal to यहाँ पे क्या बन रहा है आपका N one minus N one, sorry यहाँ पे आपका क्या बन गया, या दैट इज परफेक्ट, नहीं यार ये ठीक तो है, इसको रहने देते ना ऐसे, इसको क्यों चेंज करेंगे, सॉरी सॉरी, ये आपका इस रिजल्ट को रहने दो। एक काम करो यहाँ पे इसी को आप ये करो कि आप इसको अगर लिखोगे तो ये क्या हो जाएगा आपका e to the power epsilon by K B T that is equal to, ये क्या बन रहा है आपका एन बाय एन वन और माइनस क्या हो गया यहाँ पे वन, यस और नो। इसका मतलब क्या हो गया n by N one that is equal to one plus e to the power epsilon by K B T, ये आपका बन गया, यस और नो। इसका मतलब क्या हो गया n that is equal to N one into यहाँ पे क्या हो गया one plus e to the power epsilon by K B T, ये आपका एक बढ़िया सा रिजल्ट आ गया, यस और नो। ये आपका बहुत बढ़िया सा रिजल्ट आ गया है ना। अच्छा एक चीज और यहाँ पे देखो, अगर मैं आपको बोलता हूँ कि यार टी टेंडिंग टू ना मेरा जीरो है, अगर टी की वैल्यू जो है बहुत ही कम है, अगर टी की वैल्यू बहुत ही कम है, बहुत छोटी वैल्यू है, ठीक है, मतलब जीरो को टेंड कर रहा है, तो यार टी की वैल्यू अगर मैं जीरो कर दूं तो ये वाला टर्म क्या होगा, इन्फिनिटी को टेंड कर जाएगा, ये सुनो, मतलब इसका कोई सेंस नहीं बनता यहाँ पे, ये आपका सेंसलेस बात है। लेकिन अगर मैं टी टेंडिंग टू इन्फिनिटी कर देता हूँ, टी टेंडिंग टू अगर मैं इन्फिनिटी कर दूं तो ये वाला क्या होगा, इन्फिनिटी मतलब ये जीरो, मतलब आपका एन क्या हो जाएगा that is equal to N one into one plus one, yes और नो। इसका मतलब क्या हो गया आपका एन वन जो क्या that is N by two, yes और नो। देखो ध्यान से कि आपके मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टिकल जो अपर लेवल में जाएंगे वो इससे ज्यादा जा ही नहीं सकते। समझ आ गई बात सारे लोगों को? सारे लोगों को ये बात समझ आ गई, यस और नो। तो आप यहाँ पे दो काम कर सकते हो, ये आप होमवर्क ले सकते हो इसको कि आपने यहाँ पे क्या करना है, एन वन का कर्व बनाना विद रिस्पेक्ट टू टी, और आपको यहाँ पे एक काम और कर सकते हैं हम यहाँ पे, जरा देखो हमारा क्या रखा था, n by N one that is equal to n that is equal to N one into one plus e to the power, अगर ध्यान से देखें यहाँ पे एप्सिलॉन बाई के बी टी, ये हमारा रिजल्ट था, यस और no, epsilon by K B T. एक काम करते हैं दोनों साइड you से मल्टीप्लाई कर देते हैं, n into u that is equal to, sorry n into epsilon, n into epsilon that is equal to n one into epsilon, और यहाँ पे क्या बच गया आपके पास one plus e to the power epsilon by K T, yes और नो। तो आपका एनर्जी जो होगा total energy that is equal to, देखो यहाँ पे u into one plus e to the power epsilon by K T, आपका इस तरह का भी एक फॉर्म आ जाएगा, यस और नो। एनर्जी का आपका इस तरह का भी एक फॉर्म आ जाएगा, यस, बट ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। आप एक काम कर सकते हो यहाँ पे कि एन का जो आपका जो एन वन है, ठीक है, जो आपके नंबर ऑफ पार्टिकल्स है, इसका टेम्परेचर के साथ जो है एक कर्व जो है वो ड्रॉ करके आप मेरे को बता सकते हो कमेंट सेक्शन में कि ये रिजल्ट कैसा आ रखा है, ठीक है, कि अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे या टेम्परेचर घटाएंगे, जीरो की तरफ जाएंगे तो क्या होगा, जीरो से दूर भागेंगे तो क्या होगा, उस केस में हमारा एन और एन वन जो है उसमें कैसे फर्क पड़ेगा, ठीक है। सो आई होप आपको ये वाला पूरा टॉपिक समझ आया होगा। इसकी यूज, इसका यूज बहुत ज्यादा आइंस्टाइन कोएफिशिएंट वगैरह में इसका बहुत ही ज्यादा यूज है, ठीक है। तो आई होप आप इसको समझ जाओगे इसको, ठीक है। और इसको इवन आप ट्राई कर सकते हो पार्टीशन फंक्शन के साथ भी, कि पार्टीशन फंक्शन अगर हम करेंगे तो उसके साथ जो होगा रिजल्ट हमारा क्या सेम आएगा या नहीं आएगा, क्योंकि आपको पता है जेड आप निकाल सकते हो, जेड निकालने के बाद आप यू निकाल सकते हो, यू के बाद एंट्रोपी निकाल सकते हो, आप नंबर ऑफ पार्टिकल के साथ रिलेट कर सकते हो, करने के बाद आप बताओगे कि इसका रिजल्ट जो है किस तरह का आ रहा है, ठीक है। ये काम आप खुद से करना, मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ, बट प्लीज इस वाले पार्ट को आप समझ के इसका यूज जो है आइंस्टाइन जब लेजर वगैरह पढ़ोगे ना, स्टिमुलेटेड एमिशन वगैरह, तो वहां पर इसका बहुत ज्यादा यूज पड़ेगा, ठीक है। तो इस सेशन को यहीं पे खत्म करते हैं। अगर आपने telegram group ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए टाटा।